अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel Hina ka zaika। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी karela chana daal recipe। ये बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार होता है। जहाँ करेले खाना कोई पसंद नहीं करता उसकी कड़वाहट की वजह से, तो आप अगर मेरे तरीक़े से इस सब्ज़ी को बनाएंगे सभी को बहुत पसंद आएगी। बहुत ही आसानी से बन जाती है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं karela chana dal की टेस्टी सब्ज़ी। यहाँ मैंने 250 ग्राम्स मतलब कि एक पाव करेला ले लिया है, जिसे अच्छे से धोकर इनके सारे बीजे निकाल लिए हैं और इन्हें मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। फिर इसके बाद मैंने इसमें 1 टीस्पून नमक लगाकर एक घंटे के लिए छोड़ दिया है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसे आधा घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। नमक लगाने से करेले में जितनी भी कड़वाहट होती है वो दूर हो जाती है। तो अब एक घंटा हो गया है, अब मैं इसे वॉश कर लेती हूँ। तो इसमें मैं पानी डालूँगी और इसे वॉश कर लूँगी। तो देखिए यहाँ मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है और अभी इस पानी को हम फेंक देंगे। तो करेले में जितना भी नमक एक्स्ट्रा था वो भी निकल जाएगा और इसकी कड़वाहट भी दूर हो जाएगी। यहाँ मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 4 से 5 मीडियम साइज़ की प्याज ली है मैंने, जिसे मैंने बारीक काट लिया है, वो ऐड करते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे करेलों को। तो याद रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा कि करेलों को बड़े-बड़े टुकड़ों में काटना है, छोटे टुकड़े नहीं करना। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 150 ग्राम्स दही। यहाँ खट्टा दही यूज़ किया मैंने, अगर आपके पास दही नहीं तो आप इसमें छाछ का यूज़ भी कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे चने की दाल। यहाँ मैंने 50 ग्राम चने की दाल ली है, जिसे आधा घंटे के लिए पानी में भिगा दिया था, वो ऐड करते हैं। 12 से 15 कली लहसुन के लिए, जिसे मैंने क्रश कर लिया है, वो ऐड करते हैं। 1.5 से 2 इंच का अदरक का टुकड़ा, इसे भी मैंने क्रश कर लिया है, ये ऐड करते हैं। क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च भूरी वाली, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। अब इसमें मैंने डाल दिया है 1 बड़े चम्मच ऑयल। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हैं। अभी हमें नमक ऐड नहीं करना इसमें, क्योंकि हमने जो करेलों में नमक लगाया था तो हमने उसको धो तो दिया है, पर उसके बाद भी उसमें कुछ नमक बाकी रहेगा, इसलिए हम इसमें अभी बिल्कुल नमक ऐड नहीं करेंगे। अगर जब हमें ज़रूरत लगेगी तो हम इसे बाद में चेक कर लेंगे और बाद में नमक ऐड कर देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 गिलास के करीब पानी।
और इन सबको अच्छे से मिक्स करते हैं। अभी तक मैंने गैस ऑन नहीं किया था, अब मैं गैस ऑन कर देती हूँ और लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे हम 30 से 40 मिनट तक। मैंने इसमें सीटी नहीं लगाई है, तो ध्यान रखना है आपको सीटी नहीं लगाना है। लो फ्लेम पर बिना सीटी के पकाना है हमें 30 से 40 मिनट। 30 से 40 मिनट हो गए हैं, ये सभी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब गैस मैं ऑन कर देती हूँ और हाई फ्लेम पर इसे हम 4 से 5 मिनट भून लेते हैं। तो 4 से 5 मिनट हो गए हैं, ये सभी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर इस स्टेज पर आप नमक चेक कर लीजिएगा, अगर आपको नमक कम लगे तो यहाँ पे नमक आप ऐड कर लीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो तैयार है हमारा करेला चने की दाल की सब्ज़ी।
बहुत ही लाजवाब करेला और चने की दाल की सब्ज़ी बनके तैयार हुई। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video. मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिएगा और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।